हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं हूं Dr. Kumari Priya और एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम बनाएंगे sooji ka halwa. महाराष्ट्र में इसे रवा शीरा और दक्षिण में रवा केसरी के नाम से भी पुकारा जाता है। आपके इधर इसे किस नाम से पुकारा जाता है कमेंट करके कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। halwa हम ऐसे भी खाने के लिए बनाते हैं और नवरात्रि में ये माता को प्रसाद के रूप में भी चढ़ाया जाता है। तो इसे बनाना बहुत ही इजी है, बस कुछ बातों का हमें ध्यान देना है, तब हमारा halwa एकदम परफेक्ट बनेगा। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इस वीडियो को और बनाते हैं इस टेस्टी रेसिपी को। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि वीडियो आप सभी को जरा सी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, जो एकदम फ्री है। sooji ka halwa बनाने के लिए हमें बस इस बात का ध्यान रखना है कि जितना हम सूजी लेंगे बस उतना ही हमें चीनी और घी भी चाहिए। तो सूजी हमें एकदम पतली वाली लेनी है। ये देखिए एकदम बारीक सूजी मैंने लिया है, इसका halwa एकदम परफेक्ट बनेगा। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो उसको एक बार ग्राइंडर जार में चला लीजिए, वो इसी तरह से पतली हो जाएगी, तब इसका यूज़ करिएगा आप halwa बनाने में। बस आपको मेजरमेंट के लिए कोई भी एक बाउल या इस तरह से मेजरमेंट वाला कप ले लीजिए, या कोई बाउल है तो बाउल ले लीजिए, नहीं तो अगर कोई भी नॉर्मल चाय पीने वाली कप है तो कप को ले लीजिए। किसी एक बर्तन को आप सेट कर लीजिए और उसी से मेजरमेंट करके सारे चीज़ को आप लीजिए। तो ये देखिए मैंने एक कटोरा सूजी लिया है, तो उसी कटोरे से मैंने एक कटोरा चीनी लिया है और उसी कटोरे से मैं एक कटोरा ले रही हूँ घी। इन तीनों को हमें एकदम बराबर मात्रा में लेना है। ऐसे वेट में तो चीनी सूजी से ज़्यादा होगी, लेकिन कटोरे से हमने नापा है तो वो बराबर होगी। और इसी के साथ थोड़े से काजू और बादाम को मैंने लिया है और थोड़ा सा मैं ले रही हूँ किशमिश। ये सब डालने के बाद इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगर आपको नहीं डालना है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये ज़रूर ऐड करिएगा। और इसी के साथ इसमें डालेंगे हम पानी। तो पानी इसमें कितना डालना है ये मैं आपको आगे बताऊँगी। अब एक कढ़ाई को मैंने चढ़ा दिया है गैस पे और हल्का सा कढ़ाई गर्म होने पे इसमें हम डाल देंगे सूजी। पहले तो हम सूजी को तीन से चार मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करेंगे। हल्का सा इसे ड्राई रोस्ट कर देने पे ये बहुत अच्छा लगता है खाने में, तो मैं इसे कर रही हूँ तीन से चार मिनट के लिए ड्राई रोस्ट। गैस की फ्लेम को अभी आप मीडियम टू लो पे ही रखिएगा। और ये देखिए तीन से चार मिनट के बाद हमें बस इसे इतना ही रोस्ट करना है, इससे ज़्यादा हमें इसे रोस्ट नहीं करना है। तो अब सूजी को हम निकाल करके एक प्लेट में ले लेंगे और अब इसी कढ़ाई में हम ऐड करेंगे घी। जो हमने एक बाउल घी रखा था वो सारे घी को हम इसमें डाल देंगे। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं और इसे रेगुलर खाने के लिए बना रहे हैं तो इसमें एक तिहाई या आधा कटोरा भी घी डाल सकते हैं, उसमें भी ये halwa बहुत टेस्टी बनेगा। लेकिन मैं आपको एकदम परफेक्ट halwa बनाने की रेसिपी बता रही हूँ, जो आप नवरात्रि के टाइम में माता रानी को भी चढ़ा सकते हैं और प्रसाद के रूप में सभी को बांट भी सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगती है खाने में, तो एक बार इस तरह से ज़रूर बना करके ट्राई कीजिए। तो घी गर्म हो जाने पर इसमें हम फ्राई कर लेंगे काजू और बादाम को दो से तीन मिनट के लिए। तो ये रोस्ट होने के बाद इसे हम निकाल लेंगे और अब इसमें हम डालेंगे किशमिश को। किशमिश को हम अलग से इसलिए फ्राई कर रहे हैं क्योंकि किशमिश इसमें डालते के साथ ही एक मिनट के अंदर ही फ्राई हो जाते हैं। तो बस इसे इसी तरह से चला लेंगे और इसको भी निकाल लेंगे। तो ये देखिए एक मिनट भी नहीं लगे और सारे किशमिश फ्राई हो चुके हैं। अगर हम इसको काजू बादाम के साथ फ्राई करते तो ये जल जाते।
अगर आपको ड्राई फ्रूट्स बिना फ्राई किए हुए हलवा में डालने हैं तो आप बिना फ्राई किए हुए भी डाल सकते हैं, लेकिन ये रोस्ट किए हुए ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप एक बार इसी तरह से बना करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसमें हम ड्राई रोस्ट किए हुए सूजी को डाल देंगे और इसे चार से पाँच मिनट के लिए खूब अच्छे से फ्राई करेंगे। ये घी में जितने अच्छे से फ्राई होंगे उतने ही अच्छा इसका टेस्ट आएगा। गैस के फ्लेम को मीडियम टू लो पे ही रखिए और इसे अच्छे से फ्राई होने दीजिए। और ये देखिए, चार से पाँच मिनट में ही हमारे सूजी एकदम अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो ये देखिए, इसी टाइम में अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो पानी मैं बता रही हूँ इसमें कितना डालना है। तो उसी बाउल से जिस बाउल से हमने सूजी लिया था, तीन बाउल इसमें हमें पानी डालना है, यानी कि तीन कटोरा हमें इसमें पानी डालना है। अगर आपको एकदम परफेक्ट सूजी का हलवा बनाना है तो इन सब बातों का आप ध्यान रखिएगा, तो आपका हलवा एकदम परफेक्ट बनेगा, ना ही ज़्यादा गीला होगा और ना ही सूखेगा। तो आप चलिए इस पानी को हम डाल देते हैं सूजी में। तो इस टाइम में हल्का सा छींटा पड़ेगा, तो आप ध्यान रखिएगा और इसे नीचे से ऐसे ही मिक्स करते रहिएगा। एकदम केयरफुल इसमें पानी ऐड करिएगा, नहीं तो आपके हाथों पे इसके छींटे पड़ सकते हैं। और अब इन सबको हम खूब अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद इसको आप ढक्कन लगा करके हम चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। तो इस टाइम में भी हम गैस के फ्लेम को अभी मीडियम पे ही रखेंगे और चार से पाँच मिनट के बाद एक बार ढक्कन हटा करके देख लेंगे। तो ये देखिए, हलवा एकदम बनने की प्रोसेस में है। तो इसको एक बार फिर से हम इस टाइम में मिक्स कर लेंगे और अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चीज़ और, इसका टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हांस करने के लिए। तो ये देखिए, आठ से दस केसर को मैंने दो चम्मच पानी में भिगो करके रख दिया था, वही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इससे हमारा हलवा का कलर भी बहुत अच्छा लगेगा देखने में और खाने में भी ये टेस्टी लगेगा। अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो अब इसे हम फिर से एक बार खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको हम ढक्कन लगा करके फिर दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। दो से तीन मिनट के बाद इसको हम फिर से ढक्कन हटा करके चेक करेंगे और ये देखिए, हमारा एकदम परफेक्ट हलवा बन करके रेडी हो चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट्स। इस हलवा को आप निकाल करके दो से तीन घंटे बाद भी खाएंगे तब भी ये हलवा आपको टाइट नहीं होगा, एकदम सॉफ्ट ही रहेगा। और देख रहे हैं हमारे हलवा में जरा सा भी लम्स नहीं आया है। तो इसी टाइम में हम ऐड करेंगे इसमें ड्राई फ्रूट्स। तो सारे ड्राई फ्रूट्स को इसमें डाल लेने के बाद फिर से हम इसको दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। हल्का सा इसको और टाइट करेंगे। अभी ये हल्का लूज़ है तो हल्का सा टाइट हो जाएगा तो ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। अगर आपको हलवा हल्का गीला पसंद है तो इसी टाइम में आप गैस को बंद कर सकते हैं। दोस्तों, मेरी रेसिपी ट्राई करने के बाद आप सभी को जरा सी भी पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आप सभी वीडियो तो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। ये वीडियो आपको मैं दिखा रही हूँ छः से सात मिनट का, और इसको बनाने और एडिट करने में बहुत मेहनत लगती है, कम से कम तीन से चार घंटे लगते हैं। तो वीडियो बनाने में हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन आप सभी का अच्छा अच्छा प्यारा प्यारा कमेंट पढ़ करके सारा थकावट दूर हो जाता है। तो वीडियो को लाइक करके और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे अप्रिसिएट करना नहीं भूलिएगा। अब देखिए हमारा एकदम परफेक्ट सूजी का हलवा बन करके रेडी हो चुका है। इससे ज़्यादा हम इसे फ्राई नहीं करेंगे, गैस को कर देंगे हम बंद और इसको ले चलते हैं सर्व करने के प्रोसेस में। तो देखा दोस्तों आपने, बस सही मेजरमेंट का यूज़ करके हमने एकदम परफेक्ट हलवा बना करके रेडी कर लिया है। ये मुंह में जाते के साथ ही एकदम घुल जाएगी। इस स्वादिष्ट सूजी के हलवा को बना करके अगर आप किसी गेस्ट को भी खिलाएंगे तो वो इसका टेस्ट भूल नहीं पाएंगे।
इतना परफेक्ट और टेस्टी बना है ये हलवा।
इसे हम बनाने के घंटों बाद भी खाएंगे तब भी ये इसी तरह से सॉफ्ट रहेगा, ज़रा सा भी टाइट नहीं होगा।
अगर आप इसमें एक कटोरी घी यूज़ करना नहीं चाहते हैं तो घी के जगह पे आप आधा कटोरा रिफाइंड का अगर यूज़ करना चाहें तो रिफाइंड का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन लास्ट में इसमें दो से तीन चम्मच घी डाल करके इसको फ्राई कर लीजिएगा, तब ये खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। और दोस्तों ये रेसिपी आप सभी को कैसी लगी कमेंट करके कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आने पे लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Thank you for watching my video friends, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।